नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे, आज मैं आपको दिखाऊंगा पूरी दुबई का टूर। जी हाँ, ये मेरा दोस्त है भागीरथ, जो मुझे लेने के लिए आया है बुर दुबई में, देरा दुबई जिसको बोल सकते हैं, जबलाली से। जी हाँ, तो इनके साथ में आज चलेंगे हम जबलाली, al quoz जबलाली की तरफ, जहाँ पे आपको पूरा मैं दिखाऊंगा दुबई से रिलेटेड वहाँ के जो लेबर हैं, उनका रहना सहना, कंपनी क्या खाते हैं, कैसे उनका जो भी उनका पूरा सिस्टम होता है वो आपको दिखाना ज़रूरी है। जी हाँ, हम जा रहे हैं अभी जबलाली की तरफ। एक घंटे का लगभग सफ़र का है, इसमें समय लगेगा एक घंटे का। जी हाँ, यहाँ से पूरा गाड़ी से आया भाई भागीरथ, मेरे गांव का ही है, जो गाड़ी से लेने के लिए आया है। ये कोई केरला की कंपनी है, उसमें गाड़ी चलाते हैं। तो इसमें आज हम वीडियो में पूरे में कोशिश करूंगा शाम तक पूरा वीडियो व्यू में बनाने की। आप ये वीडियो पूरा देखना, लगभग पंद्रह से बीस मिनट का वीडियो रहेगा। इसमें आपको देखना इसलिए ज़रूरी है कि कोरोना काल में अपने इंडिया के जो लोग हैं, वर्कर हैं, कैसे कठिन परिस्थितियों का सामना करते हुए भी अपने परिवार के लिए, बच्चों के लिए, अपनी फैमिली के लिए दूर दराज जॉब कर रहे हैं, काम कर रहे हैं कठिन परिस्थितियों में। इसलिए आपको पूरी स्थिति दिखाना ज़रूरी है। अभी हम चल रहे हैं जो मेन रोड है दुबई से, बुर दुबई, दुबई से जो जबलाली की तरफ रोड जाती है अबू धाबी की तरफ, वो उस रोड पे हम अभी चल रहे हैं। पूरा नज़ारा आपको देखना ज़रूरी है भाई, पूरा देखना। उसमें पूरा मैं दिखाऊंगा इस वीडियो में कंपनी के बारे में, वर्कर क्या कर रहे हैं ना, खाना, उनकी सैलरी, कोरोना में सभी पहलुओं पे हम बात करेंगे। आगे पूरा वीडियो भी दिखाएंगे, साथ में वर्करों से भी बातें हम करेंगे, साथ वाले जो हमारे भाई हैं उनसे भी हम बात करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखना, ओके।
जी हाँ, हम आ चुके हैं अभी भाई के जो कंपनियों के ले, लेबर कैंप हैं उधर की साइड में आ चुके हैं। ये सामने कंस्ट्रक्शन रोड का काम चल रहा है, ये सामने मॉल है। यहाँ से जो लोग रहते हैं, विदेशों के लोग हैं, लेबर वर्क है, लेबर वगैरह जो भी है, यहाँ से सामान ले सकते हैं। और ये लेबर पूरा लेबर एरिया ही है, इसको मान सकते हैं। यहाँ पे कंस्ट्रक्शन का काम सबसे ज़्यादा चलता है, यही है यहाँ पे निन्यानवे परसेंट काम इसी तरह के चलते हैं। बाकी जो लोग काम है वो तो मेन मार्केट में होते हैं। ये आप देख सकते हैं कंपनियों की गाड़ियाँ हैं जो वर्करों को शाम के लगभग पाँच बज चुके हैं तो फिर छुट्टी का टाइम हो जाता है, तो उनको छोड़ने के लिए इधर आनी होती है। इतनी भयंकर भीड़ लगेगी यहाँ पे, आप देख सकते हैं लाइन वाइज यहाँ पे गाड़ियाँ चल रही हैं, सब वर्करों को लेके आती हैं कंपनियाँ अलग अलग, क्योंकि हज़ारों की तादाद में इधर कंपनियाँ होती हैं अलग अलग, दूर दूर लोग अपने काम से जाते हैं। ये लेबर का कैंप है, आप देख सकते हैं ये गाड़ियाँ हैं जो खाली हो चुकी हैं, लेबरों को छोड़ चुकी हैं यहाँ पे। और आगे भी मैं दिखाऊंगा दुबई का पूरा एरिया, आप देखना पूरा वीडियो पूरा देखने, इसकी वीडियो को स्किप मत करना, क्योंकि आपको हकीकत से सामना हो, होना है आपका। क्योंकि जो लोग वीडियो में देखते हैं दुबई ऐसा है, दुबई वैसा है, यहाँ तो धूल भी नहीं लगती, कपड़े गंदे नहीं होते, सब होते हैं, लेकिन हकीकत कुछ और होता है। इंडिया में जाओगे भाई, दिल्ली में, बॉम्बे में, तो वहाँ तो सेम दुबई जैसा माहौल मिलेगा, लेकिन उनके बाहर निकलोगे तो फिर सेम टू सेम वही स्थिति यहाँ पे आपके सामने होने वाली है। ये देखिए कंपनी का कैंप है, ये बड़े बड़े हैं, ये पूरे खाली पड़े हैं। कोरोना की वजह से बहुत सारी लोग छोड़ के जा चुके हैं, कंपनियां बंद हो चुकी हैं, इस वजह से बहुत सारे कैंप्स हैं वो खाली पड़े हैं अभी, बिल्कुल एकदम है। ये देख सकते हैं आप, ये लेबर एरिया है पूरा का पूरा। यहाँ पे ट्रक ट्रक वगैरह, बस वगैरह या फिर छोटी बसें सब यहीं खड़ी होती हैं। पार्किंग टाइप का है ये, फ्री पार्किंग होती है, यहाँ पे कोई पैसा नहीं लगता। मेन सिटी में अगर होता है तो पैसा लगता है, लेकिन यहाँ कोई पैसा नहीं लगता। ये देख सकते हैं, ये दुबई की सड़कें हैं भाई, ये देख लीजिए सड़कें, मैं चल रहा हूँ, यानी जूते भी ख़राब हो जाते हैं, इतनी भयंकर तरीके से मिट्टी धूल, ये उखड़ी सड़कें, सड़कें नहीं है, आपको दिख रहा होगा, ये आपको दिखाना है इसलिए मैंने ये वीडियो इधर से शूट किया था। ये आप देख सकते हैं, ये पूरा, ये अभी भी इधर भी कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है। ये लेबर जिसको बोल सकते हैं हॉस्टल टाइप के बनते हैं, क्योंकि ये भी एक तरह से बिजनेस ही है कंपनियों का दुबई सरकार की तरफ से, कि उसमें मोटा इनकम होता है इनको किराए के रूप में। अभी आप देख सकते हैं ये दुबई की सड़कें हैं भाई, जबलाली में ऐसी सड़कें हैं। दुबई का एक रूप ये भी है। अब मेन सिटी में जाओगे तो आपको आंखें हैं वो चकाचौंध हो जाती हैं, लेकिन हकीकत ये है क्योंकि नब्बे परसेंट लोग यहीं काम करते हैं, दस परसेंट लोग सिटी में काम करते हैं। आप देख सकते हैं ये बसें हैं, देखो ये वर्कर उतर रहे हैं अभी, उनकी जिनकी थोड़ा लेट हो जाता है तो ये बसें अब यहीं स्टॉप हो जाएंगी। ये उतर के आ रहे हैं। इतनी देखो इतनी भयंकर मिट्टी इधर से उड़ती है कि बंदे का कपड़े ख़राब हो जाएं। अगर ब्लैक पैंट पहन रखी है ना तो उसको वाइट कर दें, इतनी धूल मिट्टी उड़ती है यहाँ पे। ये देख सकते हैं ये दुबई का है असली एरिया, जिसको कभी मुझे नहीं लगा होगा आपने कभी देखा होगा, लेकिन ये भी एक सच्चाई है। ये सामने देख रहे हो आप कैंप है ये, इसमें वर्कर रहते हैं यहाँ पे। मतलब भीड़ भड़ाका टाइप का ही होता है भाई, कहीं चले जाओ, इंडिया में चले जाओ चाहे अगर कंपनियों में, तो ऐसी भीड़ रहनी है। ये देख सकते हैं ये गाड़ियाँ आ रही हैं अभी पास से गुजरती हैं तो इतनी भयंकर मिट्टी उड़ती है कि बंदे को एकदम ख़राब कर देती है पूरा चेहरा। ये आप देख सकते हैं ये लेबर कैंप है। आ, सामने आप देखें तो देखो किस तरह से कपड़े वगैरह टंगे हुए हैं, तो इस तरह से यहाँ पे लोग रहते हैं। ये फिर मेन रोड आ जाती है जिसको चौराहा अपन अपनी भाषा में बोल सकते हैं। ये मॉल वगैरह हैं, जहाँ इधर मॉल बहुत कम है, शॉप वगैरह बहुत कम होती हैं। ये हाइपर मार्केट है, ग्रांड हाइपर मार्केट, जो वहाँ पे रहते हैं उनको तो देखा ही होगा। तो भाई हम अभी खाने खाने की तैयारी कर रहे हैं। भाई भागीरथ है वो खाना अभी डाल रहे हैं थाली में। हम सब एक साथ बैठ के खाना खाएंगे। हालांकि ये बना हुआ खाना है, लगभग छः लोग रहते हैं, इनमें से चार पांच लोग हैं जो एक साथ बना के खाना खाते हैं। ये मैं बता दूं, इसके बारे में भी आपको जानना ज़रूरी है। ये आप देख सकते हैं कंपनी का कपाट वगैरह सामान रखने का होता है, जो कंपनी की तरफ से सुविधा मिली होती है। ये बेड वगैरह है पूरा, ये देखिए डबल बेड होता है जिसमें एक नीचे होता है बंदा, एक ऊपर होता है। जो नए बंदे हैं उनके लिए है, बाकी जो पुराने हैं जो दुबई में रहते हैं उन सबको तो पता ही होता है, ए सी वगैरह सब लगा हुआ होता है। हालांकि रूम की व्यवस्था अच्छी है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। ज़्यादा रूम ठीक है, बड़ा भी नहीं है तो छोटा भी नहीं है, पाँच छः बेड आराम से आ जाते हैं, क्योंकि डबल बेड होता है तो तीन नीचे होते हैं तीन ऊपर होते हैं, तो फिर आराम से सेटल हो ही जाता है, कोई बड़ी बात नहीं है। देख सकते हैं छाछ वगैरह। ये हम अभी खाना खाने की तैयारी कर रहे हैं। भाई मज़ा आएगा खाना खा के, क्योंकि ये गेहूं की रोटियां हैं। बीस दिन बाद मुझे दुबई में गेहूं की रोटियां नसीब हुई थी, आप देख सकते हैं। वरना तो आपको पता है भाई दुबई में मैदा चावल या फिर तंदूरी रोटी वही मिलती है, और उसमें एक नए बंदे को दिक्कत होती है, बाकी पुराना होता है उनको तो आदत पड़ी जाती है, खाने के अलावा कोई चारा नहीं बचता। आप देख सकते हैं गेहूं की रोटी है, सब्जी भी बड़ी मस्त बनी है, मटर पनीर की सब्जी, छाछ, और मैं भी साथ में बैठा हूँ। हम सब लोग भाई पाँच छः भाई हैं, तो साथ में बैठ के खाना खा रहे हैं। और खाना साथ में खाने में भैया इंटरेस्ट दुगुना बढ़ जाता है, आप सबको पता ही होगा, तो बड़ा मज़ा आता है। इसलिए हमने फैसला किया कि भाई हम सब साथ में बैठ के खाना खाएंगे ताकि ज़्यादा मज़ा आए। ये देखिए गेहूँ की रोटी मैं खा रहा हूँ, मुझे बहुत अच्छी लगी, क्योंकि बीस दिन के बाद लगभग मुझे ये खाना नसीब हुआ, वरना तो वही चावल, आपको पता है, चावल दाल या फिर तंदूरी रोटी वगैरह वही मिलती है।
लस्सी वगैरह छाछ जो लेके आए थे हाइपर मार्केट जो मैंने आपको पीछे दिखाया वो जस्ट पास में ही है, तो वहाँ से हम ये ये भाई वगैरह हैं जो फ्राइडे का टाइम था तो छाछ वगैरह या फिर सात दिन का सामान एक साथ ले आते हैं, सब्जी, छाछ, दही या और भी कोई सामान होता है। भाई खाना हो चुका है, अभी हम बात करेंगे इनसे, बातचीत करेंगे, इंटरव्यू लेंगे इनका एक तरह से क्या काम करते हैं, कितनी सैलरी मिलती है, पूरा डिटेल से जानिए। आप भी देखिए ताकि आपको भी ये काम आने वाली चीज़ें। तो चलिए शुरुआत करते हैं, क्योंकि जो भी भाई यहाँ पे जॉब कर रहा है आपको पता लगे कौन से जॉब में क्या सैलरी वगैरह मिलती है, कोविड नाइन्टीन में क्या माहौल चल रहा है। आपका क्या नाम है? नाम बताना अपना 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 परिचय दे दीजिए।
सरवण सरवण
श्रवण जी, कितने टाइम से हो आप dubai में?
छब्बीस महीने से।
छब्बीस महीने से। क्या काम कर रहे हो अभी?
अभी मेसन का काम
अच्छा अच्छा, कितनी सैलरी मिलती है आपको?
सात सौ दो सौ।
सात सौ दो सौ था।
जी सर, मेरा शुभ नाम नागरमल है और मैं थ्री ईयर से इधर dubai में काम कर रहा हूँ।
अच्छा अच्छा
फोरमैन असिस्टेंट का काम करता हूँ और मेरा सैलरी अभी फ़िलहाल साढ़े तेरह सौ प्लस दो सौ है।
अच्छा अच्छा। ओवर टाइम वगैरह लगता है कंपनी में?
और टाइम अभी मेरे को चार घंटा मिल रहे हैं।
और सैलरी वगैरह स्थिति क्या है अभी कोरोना की वजह से?
सैलरी वगैरह भी अभी कंपनी का स्थिति बहुत लो है।
अच्छा,
कंटिन्यू पाँच मंथ से अभी सैलरी नहीं मिला है, पाँच महीने हो गए हैं, अभी सिक्स मंथ स्टार्ट है।
पाँच महीने हो गए। चलो मिल ही जाएगी देर सवेरे। आप बताओ, आपका क्या नाम है?
नेमीचंद।
नेमी चंद जी, ओके। आप भी इसी कंपनी में हो?
अस्सी में।
जॉब क्या है आपका?
Tile mason.
Tile mason. Salary क्या है अभी आपकी?
अभी एक हज़ार प्लस पचास प्लस दो सौ,
दो सौ, यानी साढ़े बारह सौ मान सकते हैं।
साढ़े बारह सौ।
अच्छा अच्छा, सैलरी अगर आपको भी नहीं मिली अभी कोरोना में?
नहीं, वो सेम ही है ना, एक कंपनी सेम ही है लगभग।
अच्छा अच्छा। और आपका जी?
विक्रम सिंह राठौड़।
विक्रम जी राठौड़, ओके। आप भी इसी कंपनी में काम करते हो?
मैं दूसरी कंपनी।
दूसरी में क्या काम करते हो?
हमारा काम नहीं सुनता है।
मेसन का। अच्छा अच्छा। सैलरी तो मेसन में सेम वही है, सब हज़ार बारह सौ रुपये होती है ना?
हाँ, हज़ार बारह सौ से
आपको मिलती है सैलरी टाइम पे?
हमारा मिलता है बरोबर आता है।
बराबर मिल रही है। अच्छा, कितने टाइम से हो अभी इधर?
अठारह महीने हो गए।
अच्छा अच्छा, सीकर से, राजस्थान से, मेरे गांव से हो आप।
हाँ।
चलो अच्छी बात है। और भागीरथ जी आप बताओ, क्या है अभी आपका प्रोफेशन, जॉब वगैरह क्या है, थोड़ा बता दीजिए लोगों को।
ठीक है जी। अभी जी बी एच कंपनी में है, भागीरथ नाम है और ड्राइवर जॉब है।
अच्छा, ड्राइवर जॉब है। कितने टाइम से हो आप?
दो साल हो गए इधर।
अच्छा अच्छा, लाइसेंस आपने बनाया था या फिर कंपनी ने बना के दिया था आपको?
लाइसेंस मैंने बनाया,
आपने बनाया। कितना खर्चा हुआ लाइसेंस का?
लाइसेंस पे आठ हज़ार आठ हज़ार तक।
आठ हज़ार दराम। अगर इंडिया का देखा जाए तो लगभग पौने दो लाख के करीब हो जाता है ना, वन सिक्सटी थाउजेंड। अच्छा अच्छा, सैलरी वगैरह कितनी आ जाती है आपकी?
सैलरी सत्रह सौ है प्लस ओ टी।
अच्छा, सत्रह सौ प्लस ओटी, यानी पच्चीस सौ के करीब समथिंग मान सकते हैं, चालीस पचास हज़ार रुपये हो जाता है आपका। चलो अच्छी बात है जी। इधर सरदार जी सो रहे हैं।
तो भाई अभी हमारा खाना भी हो चुका है, बातचीत भी हो चुकी है। अभी हमारा हो चुका है यहाँ से निकलने का समय, क्योंकि रात के लगभग दस बज चुके हैं। रात की आपको पता है भाई बारह बजे दुबई में लास्ट मेट्रो ट्रेन मिलती है, उसके बाद में कोई साधन नहीं मिलता। जबलाली से हमें निकलना है देरा दुबई के लिए, तो हम अभी यहाँ से निकल रहे हैं। निकलते हुए मैं दिखा दूँ यहाँ का, ये देख सकते हैं हॉस्टल है कंपनी का, एक तरह से लेबर कैंप भी इसको बोल सकते हैं, हॉस्टल भी बोल सक बोल सकते हैं। अच्छा है, सुविधाएं पूरी हैं। मैं दिखा दूँ आपको, इसमें बाथरूम वगैरह है। हालांकि लगभग काफ़ी सारे लोग यहाँ पे रहते हैं कंपनी के, एक हज़ार वर्कर, पहले तीन हज़ार थे लेकिन कोरोना की वजह से निकल चुके हैं, हज़ार आदमी बचे हैं यहाँ पे। ये देखिए ये लेट बाथ है यहाँ का। अभी तो शाम का दस बजे तो थोड़ा सा गंदा हो जाता है, क्योंकि लोग जो आते हैं नहाते हैं, कपड़े वगैरह धोना, बर्तन वगैरह, तो फिर थोड़ा सा हो जाता है। बाकी ठीक है। ये सेकंड फ्लोर पे है, हम अभी ग्राउंड फ्लोर नीचे जा रहे हैं और अभी हम हमारी गाड़ी की तरफ जाएंगे। आपको नीचे मैं दिखाऊंगा यहाँ का कंपनी का किचन भी दिखाने की कोशिश करूंगा। हालांकि यहाँ पे गार्ड वगैरह खड़े होते हैं तो वीडियो बना बनाना वैसे इलीगल होता है, ये बनाने नहीं देते क्योंकि कंपनी की प्राइवेसी ये मानते हैं, इनको ऑर्डर दिए होते हैं। तो इस वजह से मैं कोशिश करूँगा आपको थोड़ा सा इनका, ये देख सकते हैं ये कैंप है, ये जो इसको बोल सकते हैं किचन, बहुत बड़ा किचन है। इसमें लगभग सौ डेढ़ सौ गैस लगे हुए हैं। ये कंपनी के अंदर का सीन है, तो सब अलग अलग कंपनी गैस वगैरह प्रोवाइड कराती है। खाना खुद को बनाना होता है, सामान वगैरह खुद को लाना होता है। अब हम अब जा रहे हैं हम हमारी तरफ, जो गाड़ी की तरफ। रात के काफ़ी लेट हो चुका है, साढ़े दस के करीब का समय है अभी, ग्यारह बजे के करीब का। अभी सामने पार्क, रोड पार्क करके गाड़ी उधर खड़ी है, तो ये मेन रोड आ गई। ये उधर का जो साइपर मा, जो मार्केट जिसको बोल सकते हैं, वहाँ से सामान वगैरह लेते हैं। ये गाड़ी है कंपनी की, जो भाई भागीरथ हैं वो चलाते हैं। सैलरी ठीक है उनकी, पच्चीस सौ तीन हज़ार आराम सैलरी आ जाती है, अच्छी है सैलरी, तो पचास साठ हज़ार रुपये आदमी आराम से कमा लेता है। लेकिन भाई ड्यूटी बड़ी हार्ड होती है, ड्यूटी का कोई टाइम नहीं होता। सुबह इनको बहुत जल्दी उठना होता है, चार बजे से स्टार्ट हो जाते हैं, सात बजे, छः बजे, साढ़े छः बजे तक कंपनियों में पहुंचना होता है। और फिर ड्राइवर की तो आपको पता है वैसे ही कोई ड्यूटी नहीं होती, कभी लेट हो जाता है, कभी जल्दी वगैरह वगैरह, ऐसे चलता रहता है।
अच्छा, छोटी छोटी गाड़ी है, छोटी छोटी गाड़ी है।
बाकी ठीक है, अगर पचास साठ हज़ार रुपये बंदा कमाता है तो फिर ड्यूटी तो करनी पड़ेगी, No doubt.
चले। हाँ।
India में तो इतना ड्यूटी करके भी इतनी सैलरी नहीं मिलती। ये देख सकते हैं सब लेबर कैंप है, टोटल कंपनियों के लेबर कैंप है यहाँ पे, सब लेबर ही लोग रहते हैं, विदेशों के हैं जो इंडिया पाकिस्तान के सबसे ज़्यादा लोग रहते हैं। ये अभी हम निकल चुके हैं। ये देखिए अभी शायद पाकिस्तानी है ये बंदे, सामान खरीद के मकान की तरफ जा रहे हैं। हम यहाँ से निकल चुके हैं। रास्ते में अभी आप देख सकते हैं ये हाइपर, आज फ्राइडे का दिन है तो भीड़ भी ज़्यादा है लोग, क्योंकि आपको पता है फ्राइडे को एंजॉय करते हैं। सात दिन बेचारे सुबह पाँच बजे उठ के जाते हैं, रात को आठ बजे आते हैं, तो पता ही नहीं लगता दिन का। ये देखिए अभी हम हाईवे की तरफ बढ़ रहे हैं।
पास में मेट्रो। ये देखिए भाई दुबई का रोड है, ये दुबई का आप रोड देखिए। आप ये मत समझना कि इंडिया में खड्डे हैं, दुबई में भी खड्डे हैं, रोड हो गई। ये मेन सिटी नहीं है, ये बाहर का एरिया है। और इंडिया में भी भाई मेन सिटी तो अच्छी है, बाहर में ही खराबी है। तो दुबई जैसी छोटी कंट्री में अभी अगर रोड फूटी हुई मिल सकती है, ख़राब रोड मिल सकती हैं, तो आप मान सकते हैं दुबई तो इनसे, इनकी दुबई का तो इंडिया कितना बना लोगे, तीस चालीस कंट्री शायद बन जाए इतनी बड़ी इंडिया, तो उसका डेवलप ही टाइम लगता है डेवलप होने में। बाकी हम अभी हाईवे पे आ गए हैं, मेट्रो स्टेशन यहाँ से लगभग पाँच छः सात किलोमीटर की दूरी पे है, तो हम उसकी तरफ जा रहे हैं। ये हमारे साथियों से आखिरी मुलाकात है। अभी हम मेट्रो की पकड़ेंगे और हमारे घर की ओर जाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।